नमस्कार दोस्तों, S S C G S point में आपका स्वागत है। अब आज हम बात करेंगे इलेवेंथ क्लास के सातवें चैप्टर की, जिसका नाम है संघवाद। देखो, संघवाद को हम इंद्रधनुष के नाम से जाना जाता है। इंद्रधनुष का मतलब होता है सात रंग होते हैं उसमें, लेकिन सभी रंगों के बिना वो इंद्रधनुष की आकृति संभव नहीं है। इसी प्रकार संघवाद क्या है? संघवाद में एक केंद्र सरकार होती है और बाकी राज्य सरकारें होती है, लेकिन सभी राज्य सरकारों के द्वारा ही वो देश बनता है। एक तरह से विश्वास, सहनशीलता, धैर्य के द्वारा ही वो संघवाद फलीभूत होता है। आइए हम विदेश के कुछ उदाहरण देखते हैं। जैसे एक उदाहरण समझा रहा हूँ मैं आपको। जैसे राम है, अब राम ने और उसकी टीम ने मिलकर काम किया है। क्रिकेट टीम है, राम उसका कैप्टन है। तो अगर राम कहता है कि मैं ही इसका विजेता हूँ, तो ये एक तरह से संघवाद नहीं है, ये एक तरह से एकात्मकवाद है। और अगर राम कहे कि पूरी टीम इसकी क्रेडिट लेगी, यानी पूरी टीम ने मैच जिताया है, तो ये हम संघवाद की बात करेंगे। कहने का मतलब संगठन की बात करना, सहयोग लेकर काम करना, ये संघवाद है। देखो, जैसे यूएसएसआर था, सोवियत संघ था, उसका उन्नीस सौ इक्यानवे में क्या हो गया? विघटन हो गया। क्यों? क्योंकि उसने शक्तियों का केंद्रीकरण कर दिया, यानी शक्ति एक ही जगह रखी, शक्तियों को बांटा नहीं। तो इस प्रकार वहाँ क्या हो गया? विघटन हो गया। इसी प्रकार उज्बेकिस्तान में भी यही हुआ, वहाँ बहुत सारी भाषा और बहुत सारी संस्कृति होने के बावजूद भी उसका विघटन हो गया। इसी प्रकार चेकोस्लोवाकिया, युगोस्लाविया, पाकिस्तान। पाकिस्तान में देखा हमने, एक तो होता है पश्चिम पाकिस्तान जो आज है, और एक था पूर्वी पाकिस्तान जो आज का बांग्लादेश है। बांग्लादेश पहले पूर्वी पाकिस्तान था, लेकिन बांग्लादेश की जो संस्कृति है, वहाँ की जो भाषा है, बंगाली भाषा थी, संस्कृति थी, उसको पाकिस्तान के लोग समझ नहीं पाए, कदर नहीं कर पाए। तो क्या हुआ, ये पूर्वी पाकिस्तान टूट गया और ये क्या बन गया, आज बांग्लादेश बन गया। तो इसी प्रकार हम देखते हैं कनाडा। कनाडा में एक अंग्रेज और फ्रेंच भाषी लोग थे, कुछ तो अंग्रेजी भाषी लोग थे और कुछ फ्रेंच भाषी लोग थे। इन दोनों के बीच बहुत सारा विवाद होने लगा और आखिरकार ये कनाडा भी टूट गया। तो भारत क्या है? भारत अखंड है। क्यों भारत अखंड? क्योंकि भारत में बहुत सारे विविधता भरे जो लोग हैं, बहुत सारी भाषा के लोग हैं और वो सभी आपस में मिलजुल कर रहते हैं। और हमारे यहाँ जो इकाइयाँ है, हमारे यहाँ जो राज्य है, वो आपस में सहयोग के साथ काम करते हैं। भारत में विविधता है, भाषा की विविधता है, धर्म की विविधता है, आदिवासी लोग हैं हमारे यहाँ, करोड़ों आदिवासी है, जातियाँ है, वर्ग है, क्षेत्र है, अलग-अलग प्रकार की सभी इन विविधताओं के बावजूद हमारा देश एक है। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ एकता का कारण है साझी भूमि। हमारे यहाँ भूमि एक है जिस पर हम सभी रह रहे हैं। हमारा साझा इतिहास है, हमारा सभी का एक इतिहास है, हम सभी में कुछ समानताएं भी हैं। इससे हमारे जो भारत विविधता है उसमें एकता है। यही एक तरह से संघवाद है। अब संघवाद यूएसए में शुरू हुआ था सबसे पहले, लेकिन हमारा संविधान यूएसए से अलग है। देखो वेस्ट इंडीज़ का उदाहरण ले। वेस्ट इंडीज़ उन्नीस सौ अट्ठावन में आज़ाद हुआ था और ये फेडरेशन ऑफ वेस्ट इंडीज़ की स्थापना हुई। लेकिन ये यहाँ की जो इकाइयाँ थी वो क्या थी? निर्बल थी, यानी यहाँ के जो राज्य थे वो कमज़ोर थे। इसलिए क्या हुआ, उन्नीस सौ बासठ में भंग हो गया और उन्नीस सौ तिहत्तर में चिगो आरामस की संधि करनी पड़ी। उसके बाद ये सभी जो इकाइयाँ हैं उन्होंने साझी संसद, साझी सुप्रीम कोर्ट, साझी मुद्रा और एक कैरेबियन समुदाय के नाम से चलाया। अब न तो ये संघ रह चुका और न ही ये अलग-अलग राज्य रह चुके। तो अगर किसी देश में अविश्वास होता है या ये टीम भावना नहीं होती है तो ये हाल होता है जो इन देशों का हुआ। भारत का इसलिए नहीं हुआ कि भारत ने संघवाद को अपनाया, सहयोगी संघवाद को अपनाया। अब बात करें हम संघवाद के लक्षण क्या है, तो देखो संघवाद का लक्षण है पहला दोहरी नागरिकता। इसमें दो तरह की पहचान होती है, जैसे ये गुजरात का है तो गुजराती और साथ में इंडियन, दो नागरिकता है, गुजराती और इंडियन। हालांकि हमारे यहाँ एकल नागरिकता है, केवल हम भारतीय के नाम से जाने जाते हैं, जबकि अमेरिका में अलग-अलग नागरिकता है। फिर लिखित संविधान, कोई भी अगर संघवाद है तो वहाँ लिखित संविधान होगा। संविधान में सब चीज़ लिखी होगी कि राज्य को कितनी ताकत देनी है, केंद्र को कितनी ताकत देनी है, ताकि उनके बीच कोई मनमुटाव नहीं हो, कोई झगड़ा नहीं हो। स्वतंत्र न्यायपालिका होती है, यानी संघवाद में जो न्यायपालिका होती है वो स्वतंत्र होती है। और शक्ति विभाजन होता है। हमारे यहाँ देश में अलग अलग शक्तियाँ हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, तीन सूचियाँ बना रखी है। संघ सूची में वो विषय आते हैं जिन पर केवल संघ सरकार कानून बना सकती है, केंद्र सरकार कानून बना सकती है। जैसे आपका संचार है, बैंक है, डाक है, पेट्रोल है, रेल है, रक्षा है, विदेश मंत्रालय है, ये सभी संघ सूची में आते हैं। और राज्य सूची में आने वाले विषयों पर कानून राज्य बनाता है, राज्य सरकार बनाती है। जैसे कृषि है, शिक्षा है, पुलिस है, ये राज्य सूची के विषय हैं। और एक है समवर्ती सूची। समवर्ती सूची पर दोनों ही कानून बनाते हैं, लेकिन यदि दोनों में टकराव हो जाए तो संघ जो सरकार है उसका कानून ज़्यादा मान्य होगा। और एक है अवशिष्ट विषय।
ये वो विषय है जो तीनों में नहीं है, जो नए प्रकट हुए हैं। जैसे साइबर क्राइम है, ये उस समय संविधान बना उस समय नहीं होता था, अब होता है। तो ये सारे जो नए विषय हैं, नए मुद्दे हैं, वो अवशिष्ट विषय में हैं। तो हमारे यहाँ सहयोगी संघवाद है। सहयोगी संघवाद का मतलब एक दूसरे का सहयोग करते हैं हमारे देश में। और अनुच्छेद एक क्या कहता है कि हम यूनियन है। अनुच्छेद एक कहता है भारत एक राज्यों का संघ है, यानी यूनियन ऑफ इंडिया। भारत क्या है? राज्यों का यूनियन ऑफ स्टेट है, यूनियन है, संघ है। और अनुच्छेद दो कहता है कि भारत में जो राज्य है और उनके राज्य क्षेत्र होंगे जो इसमें लिखे हुए हैं। तो ये संघवाद के लक्षण हैं, इनसे ही देश मजबूत होता है। अब बात करें हम एकात्मकता के लक्षण, यानी वो वाली बात कि भाई राम खुद कहे कि मैं अकेला जीता हूँ। तो एकात्मकता में क्या होता है? सशक्त केंद्र सरकार होती है, यानी जो केंद्र सरकार होती है वो मजबूत होती है और राज्य सरकार कमज़ोर हो जाती है। कौन कौन से पॉइंट है देखो, एक तो अनुच्छेद तीन कहता है हमारा कि संसद किसी राज्य में फेरबदल कर सकती है, किसी राज्य का नाम भी बदल सकती है और किसी नए राज्य को राज्यों के टुकड़े करके नया राज्य बना सकती है। तो ये एक तरह से शक्तिशाली केंद्र सरकार की निशानी है। और आपातकालीन प्रावधान, अगर देश में कोई विद्रोह हो जाए, देश में कोई ऐसी स्थिति हो जाए, आंतरिक अशांति हो जाए, तो अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत राष्ट्रपति आपातकाल लगा सकता है। उसमें सारे राज्यों की शक्तियाँ छीन ली जाती है। एक अनुच्छेद तीन सौ साठ है, उसमें वित्तीय आपातकाल लगता है। और एक तीन सौ छप्पन अनुच्छेद है, उसमें राष्ट्रपति शासन लगता है। अगर किसी राज्य में राष्ट्रपति शासन लग जाता है तो वहाँ की राज्य सरकार भंग हो जाती है और राष्ट्रपति शासन चलाता है। तो राष्ट्रपति क्या है? केंद्र का। तो एक तरह से केंद्र सरकार ही शासन चलाती है। फिर हमारे यहाँ आय के ज़्यादातर साधनों पर, आय के जितने भी संसाधन हैं उन पर केंद्र सरकार का नियंत्रण है। इससे भी केंद्र सरकार ताकतवर होती है। हमारे यहाँ योजना आयोग, अब तो खैर नीति आयोग हो गया है, पहले योजना आयोग था। नीति आयोग पूरे देश के लिए नीति बनाता है, पूरे देश के लिए योजना बनाता है और पूरे देश की जो सरकारें हैं, राज्य सरकारें हैं, वो उसको मानती है। तो ये भी केंद्र सरकार के पक्ष में है। और केंद्र सरकार राज्यपाल की नियुक्ति करती है। तो राज्यपाल को एक तरह से केंद्र सरकार का एजेंट कहा जाता है, जो राज्य, केंद्र सरकार का एजेंट जो राज्य सरकार के पास जाकर और राज्य सरकार के जो कानून है उनको देखता है और उनकी सूचना राष्ट्रपति को भेजता है, प्रधानमंत्री को भेजता है। तो राज्यपाल भी एक तरह से केंद्र सरकार को मजबूती देता है राज्यपाल।
फिर राज्यसभा चाहे तो राज्य सूची के विषयों पर कानून बनवा सकती है। तो एक तरह से ये भी केंद्र सरकार को मजबूत बनाता है। फिर अनुच्छेद दो सौ सत्तावन कहता है कि केंद्र की शक्ति हमेशा सर्वोच्च होगी, यानी जो केंद्र सरकार है वो जो उसकी जो शक्ति है वो क्या होगी, सर्वोच्च होगी। और अखिल भारतीय सेवा, यानी केंद्र सरकार के जो सेवा है आईएएस, आईपीएस, वो सभी राज्यों में शासन करते हैं, लेकिन वो कहना केंद्र सरकार का मानते हैं। तो इस प्रकार जो केंद्र सरकार है वो इन प्रावधानों से मजबूत होती है। एक और प्रावधान है अनुच्छेद तैंतीस चौंतीस में, वो है मार्शल लॉ, यानी सैनिक शासन। अगर किसी राज्य में अशांति हो जाए तो जो ये होती है केंद्र सरकार वो मार्शल लॉ लागू कर देती है। तो इससे भी जो शासन है वहाँ का वो केंद्र सरकार के अंडर में आ जाता है। और एक राष्ट्रपति शासन बताया था अनुच्छेद तीन सौ छप्पन, इसमें राष्ट्रपति का शासन लागू हो जाता है। उन्नीस सौ उनसठ में केरल में राष्ट्रपति शासन लागू हो गया था। उन्नीस सौ सड़सठ में अन्य सभी राज्यों में कांग्रेस सरकार ने अगर उसकी मन मुताबिक सरकार नहीं बनती है तो वहाँ वो राष्ट्रपति शासन लागू कर देती थी। उन्नीस सौ अस्सी में आंध्र प्रदेश में और जम्मू कश्मीर में यही बात हुई। तो इस प्रकार समय समय पर केंद्र सरकार कई बार इन प्रावधानों का गलत इस्तेमाल करती है। एक है AFSPA, very very important question है। AFSPA, arm force special protection act, सशस्त्र बल विशेष शक्ति अधिनियम। ये क्या है? ये किसी भी राज्य में अपनी सेना भेजने का प्रावधान है। किसी भी राज्य में बल प्रयोग करने के लिए केंद्र सरकार इसको कानून को लागू कर सकती है। अब हम बात करें केंद्र और राज्यों के बीच संबंध कैसे हैं, तो देखो केंद्र और राज्यों के बीच संबंध इस प्रकार रहे हैं कि जो केंद्र सरकार है, केंद्र सरकार ने हमेशा राज्यों के साथ संबंध अलग-अलग प्रकार के बनाए हैं। 1950 और 60 में क्या हुआ कि केंद्र में भी कांग्रेस की सरकार थी और राज्यों में भी कांग्रेस की सरकार थी, इसलिए एक दल होने के कारण कांग्रेस का दबदबा रहा, यानी राज्य और केंद्र में आपस में घनिष्ठता रही, मित्रता रही। लेकिन 1960 के बाद क्या हुआ, कांग्रेस की सरकार की जगह विरोधी दल की सरकारें राज्यों में बनना शुरू हो गई, इसलिए राज्य स्वायत्तता की मांग करने लग गए। स्वायत्तता का मतलब होता है स्वतंत्रता, यानी और ज़्यादा छूट लेना, और तब से ही संबंध बदलने लग गए। और 1990 से गठबंधन सरकारें आ गई। गठबंधन सरकार का मतलब किसी एक पार्टी को स्पष्ट बहुमत ना मिलना, किसी एक पार्टी को आधे से ज़्यादा सदस्य ना मिलने के कारण दो या दो से अधिक पार्टी मिलकर और सरकार बनाती है, उसे गठबंधन सरकार कहते हैं। तो इसमें ज़्यादातर जो क्षेत्रीय दल होते हैं राज्यों के, उनके जो सदस्य हैं वो इनको सहयोग दे देते हैं। जैसे बीजेपी है तो बीजेपी का गठबंधन है एनडीए, तो एनडीए के लिए जैसे लालू यादव है, उसकी पार्टी ने समर्थन दिया और लालू यादव बिहार का है तो वो बिहार के बारे में बात करेगा। जैसे बीजू जनता दल है, वो उड़ीसा का है। अब अगर बीजू जनता दल के सांसद इसको समर्थन देंगे तो उड़ीसा के लिए इसको सॉफ्ट रहना पड़ेगा, उड़ीसा के लिए इसे विशेष पैकेज देना पड़ेगा। तो गठबंधन सरकारों में राज्य और केंद्रों के संबंध और बदल गए। अब हम बात करें कि स्वायत्तता की मांगे क्या होती है। तो देखो, स्वायत्तता की मांगे अलग अलग प्रकार से होती है। कई तो राज्य कहते हैं कि अधिक शक्ति चाहिए हमें, जैसे तमिलनाडु है, पंजाब है, पश्चिम बंगाल है, इन्होंने हमेशा ज़्यादा से ज़्यादा शक्ति लेने का प्रयास किया। कुछ कहते हैं वित्तीय स्वायत्तता, यानी हमें टैक्स उगाने के ज़्यादा अधिकार दिए जाए। तो इन्हीं तीनों राज्यों ने भी इस मामले में ज़्यादा मांगे उठाई। कोई कहता है प्रशासनिक शक्तियाँ, कोई राज्य कहता है कि हमें प्रशासकीय शक्तियाँ दो, यानी जो I S I P S आप भेजते हो उन पर नियंत्रण करने का अधिकार हमें मिलना चाहिए। कोई कहता है हमारे सांस्कृतिक जो अधिकार है, हमारी संस्कृति है, हमारी भाषा है, उनको संरक्षण दो, हमारी भाषा को राजभाषा में शामिल करो। ये सभी स्वायत्तता के मामले हैं। अब एक आयोग का गठन किया गया था, सरकारिया आयोग। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, सरकारिया आयोग। सरकारिया आयोग क्या था? ये एक आर एस सरकारिया थे। क्या नाम था? R S Sarkaria. R S Sarkaria की अध्यक्षता में एक आयोग का गठन किया गया। कब किया गया? उन्नीस सौ तिरासी में। इसने उन्नीस सौ अट्ठानवे में क्या दी? रिपोर्ट दी। और इसने ये रिपोर्ट दी कि जो राज्यपाल शासन है तो राज्यपाल की नियुक्ति निष्पक्ष रूप से होनी चाहिए। जो राष्ट्रपति शासन लगता था उसके बारे में यह आयोग गठित किया गया। अब नए राज्यों की मांग एक ये भी है, कई राज्य कहते हैं कि हमें हमारा जो एक राज्य है उसको तोड़कर नए राज्य बनाओ। उन्नीस सौ तिरपन में आंध्र प्रदेश की भाषा के आधार पर स्थापना की थी। उसके बाद राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना की गई, स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन कमीशन, राज्य पुनर्गठन आयोग उन्नीस सौ चौवन में इसको बनाया गया। तो गुजरात और महाराष्ट्र इसी आधार पर 1960 में अलग हुए। पहले बम्बई प्रांत था ये, बम्बई के दो टुकड़े हुए, जो गुजराती बोलते थे वो तो गुजरात बन गया और जो मराठी बोलते थे वो महाराष्ट्र बन गया। इसी प्रकार उन्नीस सौ छियासठ में जो पंजाब था उसके दो टुकड़े हुए, पंजाबी बोलते थे वो तो पंजाब बन गया और जो हरियाणवी बोलते थे वो हरियाणा बन गया। इसके बाद सात बहनें जो पूर्वोत्तर के सात राज्य है, असम, अरुणाचल प्रदेश, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, नागालैंड, त्रिपुरा, इनको भी अलग-अलग तरह से राज्य बनाए गए। और अभी 2000 में, सन 2000 में तीन राज्य बने, छत से उतर जा, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड। छत्तीसगढ़, उत्तराखंड और झारखंड। छत्तीसगढ़ तो एमपी से अलग हुआ, उत्तराखंड यूपी से अलग हुआ और झारखंड बिहार से अलग हुआ। और अभी 2013 में तेलंगाना बना, जो आंध्र प्रदेश से अलग हुआ। अभी एक नए राज्य की मांग चल रही है, विदर्भ की, जो महाराष्ट्र सरकार कर रही है। अब हम बात करें कि और कौन-कौन से विवाद होते हैं, केंद्र और राज्य विवाद या राज्यों के आपस में विवाद। तो देखो, एक तो सीमा विवाद होते हैं, कई राज्य आपस में सीमाओं के चक्कर में लड़ते हैं, जैसे महाराष्ट्र कर्नाटक, मणिपुर नागालैंड। महाराष्ट्र और कर्नाटक की एक जगह है बेलगाम, उसको लेकर इन दोनों में झगड़ा है। मणिपुर और नागालैंड, पंजाब और हरियाणा, ये कहते हैं भाई, कोई कहता है पंजाब पूरा बनाओ और ये कहते हैं हरियाणा पूरा बनाओ। तो ये इस प्रकार से सीमा विवाद भी होता है। कई राज्यों में जल विवाद है, यानी जो नदी का विवाद है, जैसे तमिलनाडु और कर्नाटक में कावेरी नदी को लेकर विवाद है, और एमपी, महाराष्ट्र और गुजरात में नर्मदा नदी को लेकर विवाद है। अब हम बात करें विशिष्ट प्रावधान, तो कई राज्यों को विशिष्ट प्रावधान भी दिए गए हैं। कौन-कौन से राज्य हैं उनमें आपके हैं, एक तो जम्मू कश्मीर, एक तो है अनुच्छेद तीन सौ इकहत्तर। इसमें जो पूर्वोत्तर के हैं, पूर्वोत्तर के जो राज्य हैं, उनकी जो संस्कृति और इतिहास उनका अलग-अलग है, तो उनके इतिहास और संस्कृति को बचाने के लिए उनको विशेष छूट दी गई है अनुच्छेद इकहत्तर के तहत, तीन सौ इकहत्तर के तहत। और एक है अनुच्छेद तीन सौ सत्तर, इसमें जम्मू कश्मीर को विशेष सुविधा दी गई है। क्या है कि एक तो अगर केंद्र सरकार कोई नियम लागू करे तो पूरे देश में लागू होगा, लेकिन जम्मू कश्मीर में लागू नहीं होगा। जम्मू कश्मीर की सरकार जब तक उसकी अनुमति नहीं देती तो वो कानून लागू नहीं होगा। एक यहाँ का अलग से संविधान है, जम्मू कश्मीर का अलग से संविधान है, अलग से जम्मू कश्मीर का झंडा है। और अगर आपातकाल लगता है तो जम्मू कश्मीर में नहीं लगेगा जब तक वहाँ की सरकार अनुमति नहीं देगी। और एक तीन सौ अड़सठ, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ क्या है, संविधान संशोधन। तो संविधान संशोधन यदि संसद करती है तो उसके लिए जम्मू कश्मीर विधानसभा की अनुमति जरूरी है, नहीं तो वहाँ संविधान संशोधन लागू नहीं होगा। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि जो हमारा संघवाद है वो आपस में विश्वास, सहनशीलता और सहयोग उसके लिए ज़रूरी है अगर संघवाद को रखना है, नहीं तो किसी भी देश को टूटने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। दोस्तों, ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा आपके जो मित्र हैं उन्हें शेयर करें। एग्ज़ाम का टाइम आ रहा है, मेरे वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होंगे। मैंने नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ तक के सभी विषयों के लगभग वीडियो बनाए हैं, एसएसटी और पोल साइंस के। तो आप इन सभी वीडियो को एक बार ज़रूर देखें, पूरा देखें। धन्यवाद।